दोस्तों, एग्ज़ाम में हम में से कोई ना कोई कभी ना कभी ज़रूर तुक्का लगाने की बात सोचते हैं। तो क्या यह बात सच है? तो हाँ सच है, तुक्का लगाने से आपकी एग्ज़ाम क्वालिफाई हो सकती है। पहले मैंने पहले इस पे विश्वास नहीं किया करता था, लेकिन मेरे साथ जो एक घटना हुई ना, उसके बाद मेरा माइंडसेट ही पूरा चेंज हो गया। हुआ यूँ कि मैंने एक बार कमांडो, गरुड़ कमांडो का एग्ज़ाम देने गया था गया था और वहाँ पे मैंने पढ़ के गया था एग्ज़ाम। लेकिन जब मैं एग्ज़ाम देने बैठा, ठीक ना, रनिंग करके, ओपन रैली थी, तो ओपन रैली में मैंने एग्ज़ाम पे बैठ गया, ठीक, रनिंग करके। तो वहाँ पे दौड़ने के बाद जब बैठा तो मेरा बगल वाला जो लड़का था बोल रहा था कि भैया मुझे थोड़ा हेल्प कीजिएगा क्योंकि मैं तुक्का लगाने वाला हूँ। तो मुझे हँसी आया कि भाई तू तुक्का लगा के कभी पास नहीं कर सकता एग्ज़ाम। बोला अच्छा ठीक है देख लेंगे। तो और मैंने पढ़ के गया था, पचास क्वेश्चन आए, पचास में से मैंने तीस क्वेश्चन बना लिए और बीस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं किए थे मैंने, ठीक ना, क्योंकि मुझे तुक्का लगाना अच्छा नहीं लगता था। लेकिन जब रिजल्ट आया और जो बगल वाला जो तुक्का लगाया था ना, वो पास हो गया और मैं पास नहीं हुआ। उस दिन से मेरा माइंडसेट बिल्कुल चेंज हो गया कि नहीं यार, तुक्का लगाने से एग्ज़ाम क्वालिफाई होता है। और उस दिन मैंने लड़के को देख लिया कि वह कमांडो में भर्ती हो गया और मेरा सिलेक्शन रुक गया। तो मैंने उस दिन से फिक्स कर लिया कि तुक्का लगाना चाहिए। तो इस पर मैंने रिसर्च किए पूरे, बहुत दिन तक तो रिसर्च किए, ठीक ना, और तब जाके मैं वीडियो बना रहा हूँ कि तुक्का कैसे लगाया जाए। तो आइए शुरू करते हैं। तुक्का लगाने का वास्तव में तो कोई तरीका नहीं है, किताब में कहीं बुक में कोई लिखा नहीं है, लेकिन एक अनुमान, एक गेस के अनुसार यह तुक्का लगाना चाहिए, ठीक ना। इनके कुछ आपको मैं बता रहा हूँ, ठीक ना। तो वास्तव में तुक्का शब्द एक हास्यात्मक शब्द है, ठीक ना। सुनने में थोड़ा हास्यात्मक लगता है, लेकिन वास्तव में यह इसके पीछे एक मनोविज्ञान काम करता है, साइकोलॉजी। तो साइकोलॉजी कुछ ऐसे काम करता है कि एग्जाम में क्या करना है, सुनिए। टिप नंबर वन, एग्जाम में सबसे पहले आपको जितने क्वेश्चन आए उतने बना लीजिए, ठीक ना। अगर आपको जितने क्वेश्चन आते हैं, बीस क्वेश्चन, दस क्वेश्चन, पाँच क्वेश्चन, जितने भी आए बना लीजिए, ठीक ना। अब क्या है, जितने क्वेश्चन आ गए उसको बना लीजिए। अगर आपको सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं एग्जाम के, तब आपको तुक्का नहीं लगाना है, उस कंडीशन में आपको तुक्का नहीं लगाना है। लेकिन आपको अगर बीस से तीस ही क्वेश्चन आते हैं एग्जाम के, तब आपको तुक्का लगाना है, ठीक ना। और तुक्का लगाने का पहला ट्रिक, जितने क्वेश्चन आए उतने बना लीजिए। दूसरे नंबर, कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनको आपने कभी पढ़ा तो नहीं होगा, लेकिन लगता होगा कि हाँ यार ये उत्तर मुझे पता नहीं क्यों ये उत्तर लगता है कि यही उत्तर होना चाहिए, यही ऑप्शन उत्तर होना चाहिए। तो जो भी आपके मन को भाए ना कि हाँ ये आपको साइकोलॉजी बोल रहा है वो कि ये उत्तर होना चाहिए, उसी उत्तर को मार दें, एकदम बिना कोई सोचे उसको मार दीजिए, बस उस पर घेरा लगा दीजिए, ठीक ना। उसके बाद कुछ उत्तर आपके ऐसे होंगे जिनको हवा नहीं आया होगा, लाइफ में पहली बार सुन रहे होंगे एग्जाम में, ठीक ना। कुछ प्रश्न ऐसे होंगे कि जो अपने पूरे जीवन में केवल एग्जाम में ही उन्हें देखा होगा। तो ऐसे प्रश्नों को अगर आप नहीं बनाए तो बेटर होगा, क्योंकि ऐसे प्रश्नों में आपके कुछ हवा नहीं आने वाली है, ठीक ना। तो और यहाँ पे टिप नंबर थ्री ये काम करता है कि अगर आपके एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग है तब तो आप थोड़ा सावधान हो जाएं, और अगर एग्जाम में आपके नेगेटिव मार्किंग नहीं है तब आप ऐसे प्रश्नों को भी हल कर दें जिनको आपने कभी नहीं सुना है, डायरेक्ट एग्जाम हॉल में सुना है, ऐसे प्रश्नों को भी हल कर दें। लेकिन आपको नेगेटिव मार्किंग है एग्जाम में, ठीक ना, तब आपको क्या करना है कि ऐसे प्रश्नों को नहीं हल करना है जिनको आपने कभी जीवन में नहीं सुना होगा, बल्कि ऐसे प्रश्नों को हल करना है जो आप जानते हैं, उसके बाद जिन पे आपको पता नहीं क्यों दिमाग बोल रहा है कि इसको बनाना चाहिए, तो उस उस प्रश्नों को बनाइए ऐसे कंडीशन में, ठीक ना। और ऐसे प्रश्न वो होते हैं जिनको आपको दो उत्तर में कन्फ्यूजन होता है कि ए होगा या बी होगा, और कुछ में आपको ये कन्फ्यूजन होता है कि ए बी या सी, डी तो नहीं होगा क्योंकि डी तो एकदम आउट ऑफ एरिया है, ठीक ना। तो ऐसे प्रश्नों को हल कीजिए तुक्का के साथ, और उम्मीद करता हूँ कि आपको ये तुक्का पसंद आएगा, क्योंकि देखिए तुक्का जो है एक ऊपर वाले के हाथ में है, क्या होगा, किसके हाथ में होगा, कब होगा, कैसे होगा, ये सब ऊपर वाले के हाथ में छोड़ दीजिए, ठीक ना। अल्लाह, ईश्वर, गॉड, भगवान जो भी बोलते हैं इसके ऊपर छोड़ दीजिए। तुक्का लगाने का बस यही एक तरीका है, कोई इसमें मेथड काम नहीं करता यार, ये चीज़ जान लीजिए, ठीक ना। तो चलिए भगवान भरोसे, अल्लाह ईश्वर के भरोसे छोड़ दीजिए तुक्के को, और फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। धन्यवाद।